नमस्कार दोस्तों, एस विवेकानंद यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा संगणक भर्ती परीक्षा के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। आशा है सभी फॉर्म अप्लाई जरूर कर रहे होंगे। सभी को फॉर्म के बारे में, विज्ञप्ति के बारे में हम ऑलरेडी आपको इस चैनल पर अवगत करवा चुके हैं। आज हम चर्चा करने वाले हैं इस भर्ती से रिलेटेड और आपको क्या जानकारी हम दे सकते हैं। तो ध्यान रहे कि आप यदि इसमें सेलेक्ट हो जाते हैं, आपकी मेहनत, आपका अच्छी एक गाइडेंस, जो कि प्रारंभिक जो जानकारी होती है वो देखो, मुझे लगता है कि सबसे जरूरी चीज है कि यदि स्टूडेंट को एक प्रॉपर गाइडेंस मिल जाती है तो सिलेक्शन वो अपने दम पर ले सकता है। लेकिन बहुत बार हमारे स्टूडेंटों के साथ यही होता है कि उनको प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिल पाती है, प्रॉपर जानकारियां नहीं मिल पाती हैं। काफ़ी बच्चों को तो यही नहीं पता होता है कि संगणक भर्ती परीक्षा में पास होने के बाद हमें नौकरी में करना क्या है, इसके बारे में नहीं पता होता है। तो जब तक आपको एक पॉजिटिव अप्रोच, पॉजिटिव जानकारी, पॉजिटिव गाइडेंस नहीं मिल पाएगी, तो मुझे लगता है आपको एक किक जो मिलनी चाहिए तैयारी के लिए, एक जो बूस्ट मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता है। तो आज हम इस वीडियो में इसी बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों देखिए, जैसा ऑलरेडी पता है कि टोटल हमारे पास यदि पदों की बात करें तो ये हम ऑलरेडी आपको जानकारी दे चुके हैं। पाँच सौ तिरासी पदों के लिए भर्ती जारी हुई है अधीनस्थ बोर्ड के द्वारा, और जल्दी से जल्दी आप फॉर्म अप्लाई कर दें। एग्जाम डेट भी हमारे सामने नजदीक है, बहुत ज्यादा समय नहीं है, तीन महीने का आपके पास समय है। लेकिन अब हम आज जो चर्चा करने वाले हैं वो करने वाले हैं आपकी इस जॉब प्रोफाइल के बारे में कि सबसे पहले यदि मैं सेलेक्ट होता हूं तो मुझे ज्वाइनिंग कहां पर मिलने वाली है। बच्चों के पास सबसे बड़ा जो कंफ्यूजन है वो यही है कि सर यदि मैं इसमें सेलेक्ट होता हूं तो मुझे ज्वाइनिंग कहां पर मिलती है, ज्वाइनिंग प्लेस क्या होगा मेरा, ज्वाइनिंग प्लेस, ठीक है। तो ध्यान रहे, या तो आपका कोई डिस्ट्रिक्ट होगा दोस्तों, ध्यान रहे आपको जो ज्वाइनिंग मिलने वाली है वो कहां पर मिलेगी, या तो आपके डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पर, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पर मिल सकती है, या फिर आपके ब्लॉक लेवल पर। ब्लॉक बोले तो आपका तहसील, हम क्या कह सकते हैं अपनी भाषा में, तहसील लेवल पर आपको ये जानकारी ज्वाइनिंग मिल सकती है। यानी दो सबसे बड़ी जगह है कि इस पद की जो विज्ञप्ति है वो हर जिले पर यानी कलेक्ट्रेट पर है, दूसरा आपके तहसील लेवल पर है संगणक की, ठीक है ना। दूसरा जो डिपार्टमेंट का हेडक्वार्टर है आपका, जो डिपार्टमेंट का हेडक्वार्टर है दोस्तों, जैसे मान लीजिए सेक्रेटरीट के अंदर हर डिपार्टमेंट के हेडक्वार्टर हैं या उद्योग भवन में है, आपका जो स्टैटिक डिपार्टमेंट है उद्योग भवन के सामने खुद स्टैटिक डिपार्टमेंट है, इसके अंदर भी आपको मिल सकती है, ठीक है ना। डिस्ट्रिक्ट मेन जो ऑफिस है इसका हेडक्वार्टर जिसे हम बोल सकते हैं, ठीक है ना, हेडक्वार्टर जो कि आपका सी स्कीम में है, यहां मिल सकती है, या फिर जितने भी अन्य डिपार्टमेंट हैं जहां जहां पर हमारी पोस्टिंग हो सकती है उनके भी जो हेडक्वार्टर्स है उनमें भी आपको इसकी पोस्टिंग मिल सकती है। जैसे कि देखिए उदाहरण के तौर पर मैं आपको बताता हूं, जैसे मैं निर्वाचन आयोग में कार्यरत हूं, किसमें? निर्वाचन आयोग, ठीक है, इलेक्शन कमीशन के अंतर्गत, तो वहां पर भी आपको पोस्टिंग जैसे मिल सकती है। वहां भी पद होते हैं हर डिपार्टमेंट में, लेकिन जरूरी नहीं होता कि सभी डिपार्टमेंटों में संगणक की ही पोस्ट हो। संगणक के अलावा वहां पर जैसे एसआई की भी हो सकती है, संगणक की नहीं हो। एसआई के अलावा आपकी एएसओ की भी पोस्ट हो सकती है, लेकिन संगणक की नहीं हो। तो सभी में नहीं, कुछ कुछ डिपार्टमेंटों में संगणक की पोस्ट है, कुछ में बिल्कुल भी नहीं है। दूसरा काम आता है, देखो ये बात हुई आपकी पहली किसकी पोस्टिंग से रिलेटेड, पोस्टिंग आपको कहाँ कहाँ मिल रही है, आपके डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर और तहसील पर। आप दो ही चीज रखें, या फिर आपके खुद के डिपार्टमेंट के हेडक्वार्टर जो कि आपके उद्योग भवन, सूचना प्रौद्योगिकी और स्टैटिक डिपार्टमेंट दोनों विभाग एक ही बिल्डिंग में चलते हैं, बस थोड़ा सा डिफरेंस है। तीसरी बात आती है सर सैलरी कितनी मिलेगी मुझे, यदि मैं सेलेक्ट हो जाता हूं तो मेरी सैलरी क्या होगी। तो सैलरी की यदि हम बात करें तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है आपकी जो ग्रेड पे है वो कितनी ग्रेड पे है, अट्ठाईस सौ रुपए ग्रेड पे है, अट्ठाईस सौ रुपए की ग्रेड पे है, यानी लेवल आठ। कौन सा लेवल है आपका? लेवल आठ। यदि इस लेवल में यदि आप सेलेक्ट हो रहे हैं यहां पर, तो दोस्तों जो प्रोविजन पीरियड है आपका, ध्यान देना, प्रोविजन जो पीरियड है आपका, इसके दौरान आपकी जो टोटल सैलरी बनती है वो बनती है कितनी, अट्ठारह हजार पांच सौ। जैसे कि मैं सेम पद पर हूं, मेरी जो पोस्ट है वो है सूचना सहायक, तो यदि मैं मेरी बात करूं तो प्रोविजन पीरियड में मुझे भी जो सैलरी थी वो कितनी थी, अठारह पांच सौ। लेकिन हमारे समय पर ध्यान रहे दस परसेंट की जो थी कटौती होती थी, तो हो सकता है आपके टाइम पर अभी जैसे ये एनपीएस के नाम पर की जाती थी कटौती, नेशनल आपकी जो न्यू पेंशन स्कीम है, नेशनल पेंशन स्कीम, तो अब ये तो हमारी बंद हो चुकी है, ये तो हमारी किस में कन्वर्ट हो चुकी है, ओपीएस में। तो अब कटौती की चांसेस आपके बिल्कुल नहीं है। तो आप कितनी सैलरी लेकर के चलेंगे, अठारह हजार पांच सौ सभी के लिए। लेकिन ये कब तक है आपके, टू ईयर तक, टू ईयर तक। लेकिन सुनने में यह भी आ रहा है, कंफर्म बिल्कुल नहीं हूं, लेकिन कि जल्द ही इलेक्शन से पहले, आचार संहिता से पहले अशोक गहलोत जी यहां पर भी एक घोषणा आपके लिए कर सकते हैं, और वो ये है कि प्रोविजन काल में पूर्ण सैलरी, कि प्रोविजन काल में भी जितने भी कर्मचारी हैं उनको जो उनकी बेसिक्स के साथ में सैलरी बढ़ती है वो उनको प्रोवाइड करवाई जाए। लेकिन होगा नहीं होगा ये अभी कंफर्म बिल्कुल भी नहीं है। दूसरी यदि हम बात करें कि सर चलिए ठीक है, दो साल का हमारा प्रोविजन पीरियड हो गया, प्रोविजन पीरियड के बाद में हमें कितनी सैलरी मिल जाती है, तो ये निर्भर करता है आपकी ज्वाइनिंग की सिटी पर। क्योंकि देखो जो हमारी मेट्रो सिटीज होती हैं, या मैं कहूं आपके जो जयपुर हुआ, कोटा हुआ, आपका संभाग स्तर पर जाते हैं हम तो, या फिर आपके उदयपुर हुआ, इनमें सैलरी ज़्यादा होती है। उसका रीजन है एचआरए। क्या एचआरए, उनमें कुछ डिफरेंस आ जाता है आपका दो से तीन हजार रुपए का। और जो हमारे लोकल सिटीज हैं, नॉर्मल डिस्ट्रिक्ट है या अपने ब्लॉक लेवल है, तो वहां पर एचआरए कम मिलता है, यानी आधा एचआरए मिलता है एक तरीके से। जैसे आज के टाइम में मान लीजिए अठारह परसेंट एचआरए आपको मिलता है आपके बेसिक का, और मुझे लगता है आपकी आ, जो अट्ठाईस सौ ग्रेड पे होती है इसकी एल एट में जो बेसिक होती है आपकी दोस्तों, वो कितनी होती है, ये तेईस हजार कुछ आपकी बेसिक्स बनती है, सॉरी तेईस नहीं छब्बीस हजार और सौ के समथिंग, या छब्बीस तीन सौ है एग्जैक्ट, छब्बीस हजार तीन सौ रुपये ये बेसिक होती है। अब इस बेसिक में आपका क्या क्या जुड़ जाएगा, देखो आपका डीए मिल जा, मिल जुड़ जाएगा, इसी में आपका एचआरए मिल जाएगा, और भी कोई काफी सारे हमारे वेतन भत्ते होते हैं वो सारे इसमें एड ऑन होते जाते हैं, ठीक है। तो एचआरए में डिफरेंस बहुत ज्यादा आ जाता है। जैसे बड़ी सिटीज के अंतर्गत एचआरए आपको अठारह परसेंट मिल जाता है और छोटी सिटीज के अंतर्गत आपको नौ परसेंट मिल पाता है। तो ये नौ परसेंट सैलरी का डिफरेंस होता है जयपुर में और लोकल डिस्ट्रिक्ट में। जैसे आप अन्य किसी डिस्ट्रिक्ट में है तो और कुछ सिटीज में हमारा है जो एचआरए वो अठारह परसेंट है। तो ये सारे जुड़ जाते हैं और इनको जोड़ के, और डीए शायद अभी मैं बात करूं तो शायद थर्टी फोर परसेंट के समथिंग चल रहा है, और ये हर छह महीने में बढ़ता जाता है, तीन से चार परसेंट सरकार हर छह महीने में इसको इंक्रीज करती रहती है। तो ये तो सभी के लिए समान लागू होता है। और जो भी भत्ते होंगे कई कई डिपार्टमेंटों में, जैसे इलेक्शन में हमारे हजार या बारह सौ रुपए के समथिंग अलग से हार्ड ड्यूटी अलाउंस मिलता है, तो कुछ कुछ डिपार्टमेंटों में और भी कुछ भत्ते एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। लेकिन यदि हम एक एवरेज सैलरी की बात करें तो ये टोटल सैलरी आपकी जुड़ करके जो लगभग सभी को मिल सकती है, किसी को कुछ कम हजार पंद्रह सौ कम, किसी को हजार पंद्रह सौ ज्यादा, तो वो लगभग पैंतीस से छत्तीस हजार रुपए के समथिंग आपकी सैलरी बढ़ जाती है। किसके बाद की बात हो रही है ये? दो साल के बाद की। उसके बाद हर साल आपका इंक्रीमेंट लगता है पर ईयर। जो पर ईयर इंक्रीमेंट होता है दोस्तों वो होता है थर्टी परसेंट का, थर्टी सॉरी तीन परसेंट ऑफ बेसिक। बेसिक पर आपका कितना तीन प्रतिशत का इंक्रीमेंट लगता है। यानी जैसे अभी बेसिक है छब्बीस हजार तीन सौ, तो इस पर आपका तीन प्रतिशत क्या हो जाएगा, इंक्रीमेंट लग जाएगा। अब ये तीन परसेंट फिर सभी जगह पर बढ़ता है। एचआरए में का जो आ रहा है उस पर भी तीन परसेंट बढ़ रहा है, डीए भी उसी के अनुसार बढ़ रहा है, सही है ना। यहां जब बढ़ेगा पैसा तो यहां भी पैसा बढ़ता है, इनका भी परसेंटेज ज्यादा हो जाएगा। भाई अभी छब्बीस हजार तीन सौ का मान लो आपको अठारह प्रतिशत मिल रहा है, अब ये बढ़ करके आपके सत्ताईस हजार हो गए तो सत्ताईस हजार का भी अठारह परसेंट मिलेगा। तो वो पैसा लगभग सब जगह बढ़ता है। और लगभग मैं ये मानता हूं कि हर साल हजार रुपए के समथिंग आपके हजार पंद्रह सौ रुपए के समथिंग का इंक्रीमेंट लगता जाता है। लेकिन नौकरी बहुत शानदार है। अब नौकरी में क्या है, आपको करना क्या है, यह भी एक इंपॉर्टेंट बात है।
सर ठीक है, सैलरी की बात होगी, दो साल गरीबी में काट लेंगे और बाकी ठीक ठाक जुगाड़ हो ही जाएगा। और स्थायी नौकरी है, ओल्ड पेंशन योजना अशोक गहलोत जी ने ऑलरेडी लागू की हुई है, तो बुढ़ापा अच्छा कट ही जाएगा। दूसरी बात आती है यहां पर कि काम क्या करना है सर, वर्क डिस्ट्रीब्यूशन, कि सर काम क्या है। तो काम है दोस्तों आपका आंकड़ों का। किसका काम है? आंकड़ों का। आंकड़े कैसे आते हैं तो अब देखिए, जैसे मैं मेरे ही डिपार्टमेंट का आपसे उदाहरण लूंगा। इलेक्शन होते हैं, इलेक्शन में कहां पर कितने परसेंटेज वोटिंग हुई, ठीक है ना, वोटिंग परसेंटेज। तो यहां ये जो आंकड़े दोगे आप लोग दोगे, आप ब्लॉक लेवल से हेडक्वार्टर तक दोगे, आपके हर डिपार्टमेंट में जहां जहां भी होंगे वहां से आप प्रोवाइड करवाओगे। हो सकता है आप जिस एसडीएम ऑफिस में लग रहे हैं, एसडीएम ऑफिस में आपका ये डाटा फीड करने का काम होगा। ये वार्ड वाइज चलता है आपका, कौन से वार्ड में किस पोस्ट के लिए, किस पोस्ट के लिए सबसे ज्यादा वोटिंग हुई और सबसे कम वोटिंग हुई, आंकड़ा आ गया। कौन से वार्ड में सबसे ज्यादा वोटिंग परसेंटेज रहा, कौन से वार्ड में सबसे कम वोटिंग परसेंटेज रहा, ये एनालिसिस, ये आंकड़े भी आप ही फीड करते हो। जो इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट होती है, इलेक्शन डिपार्टमेंट की वेबसाइट होती है, वहां पर हर डिपार्टमेंट में अपने अपने आंकड़े होते हैं। मैं इलेक्शन का सिर्फ एक उदाहरण दे रहा हूं, ठीक है। आपके सरकार की जितनी भी योजनाएं होती हैं, अभी सरकार बताती है कि जैसे महंगाई राहत कैंप के अंतर्गत इतने लोगों ने फायदा उठाया, हर कैटेगरी का पता है उनको। जैसे आरजीएचएस में कितने लोगों ने फायदा उठाया, फ्री बिजली का कितने लोग फायदा उठा रहे हैं, आपके फ्री सिलेंडर जो है पांच सौ रुपए वाला उसमें कितने लोग फायदा उठा रहे हैं। तो जितनी भी योजनाएं उनके जो सारे आंकड़े हैं वो आपके द्वारा प्रोवाइड करवाए जाते हैं, आपके डिपार्टमेंट के द्वारा प्रोवाइड करवाए जाते हैं। दूसरा, यहीं पर आपको देखो कितने तरीके के फिल्टर लगाने होते हैं, कितने तो मेल परसेंटिंग मेलों ने, यानी परसेंटेज जो था वो मेलों का कितना था, फीमेल्स का कितना था, फीमेल्स का कितना वोटिंग परसेंटेज था। तो इस प्रकार के जो आंकड़े होंगे वो आपके द्वारा प्रोवाइड करवाए जाएंगे। ये आपका काम होगा, ये आपका काम होगा। सभी तरीके के आंकड़ों को कलेक्ट करना, ध्यान रखना, आंकड़ों को आप क्या कर रहे हो दोस्तों, कलेक्ट कर रहे हो, उनको आप पोर्टल पर क्या कर रहे हो, फीड कर रहे हो, उसको आप एनालिसिस कर रहे हो, एनालिसिस कर रहे हो, उसको आप जो भी है मैनेज करना या शेयरिंग करना, ठीक है ना, मैनेज कर रहे हो, अलग अलग तरीके से एनालिसिस करके उसको मैनेज करना कि आप कंप्लीट डाटा दिखा देते हो कि सर आज की वोटिंग में सबसे ज्यादा वोटिंग परसेंटेज फलां जिले में रहा। डिस्ट्रिक्ट लेवल वाले डिस्ट्रिक्ट को, जो मेन हेडक्वार्टर वाले हैं वहां पर वो डिस्ट्रिक्ट लेवल को भी क्या करते हैं, कंपेयर करते हैं कि सबसे ज्यादा इस जिले में वोटिंग हुई है, सबसे कम इस जिले में वोटिंग हुई है।
सबसे ज्यादा इस ब्लॉक पर वोटिंग हुई है, सबसे कम इस ब्लॉक पर हुई है, सबसे ज्यादा इस पंचायत में वोटिंग हुई है, सबसे कम इसमें हुई है, यहाँ सबसे ज्यादा महिलाओं की वोटिंग हुई है। आजकल महिलाओं पर बहुत फोकस किया जाता है कि सबसे ज्यादा महिलाएं अवेयर कहाँ पर हैं, कि सब जहाँ महिलाओं ने सबसे ज्यादा वोट दिया है। तो इस प्रकार के जो आंकड़े होंगे वो सब आपके द्वारा प्रोवाइड करवाए जाएंगे, आपके द्वारा कलेक्ट करवाए जाएंगे। इसके बाद बात आती है कि सर क्या भविष्य जिंदगी भर हम जो रिटायरमेंट होगा हमारा, वो रिटायरमेंट ही संगणक से हो जाएगा या प्रमोशन भी होगा? बिल्कुल दोस्तों, प्रमोशन भी है समय समय पर। गहलोत जी ने अभी आपको पता होगा कि बोल दिया हर साल हर डिपार्टमेंट की डीपीसी होनी ही चाहिए। भले ही एक ही प्रमोशन हो रहा है, किसी एक ही कैंडिडेट का प्रमोशन हो रहा है, तो भी हर साल डिपार्टमेंट की डीपीसी होना जरूरी है। तो यदि आप संगणक पर नौकरी लगते हैं तो संगणक के बाद में आप जो बनते हैं दूसरा, वो एसआई की पोस्ट पर बनते हैं। सब इंस्पेक्टर नहीं है दोस्तों, ध्यान रखना, ये स्टैटिकल ऑफिसर है, स्टैटिकल इंस्पेक्टर, स्टैटिकल इंस्पेक्टर की पोस्ट होती है आपके डिपार्टमेंट है, इस पर आप सेलेक्ट होते हो, प्रमोट होते हो। अगला जो प्रमोशन है आपका वो एएसओ का है दोस्तों, assistant statistical officer, assistant statistical officer. लेकिन डिपेंड करता है आपकी रैंक पर, समय कितना लगता है वो अलग बात है। Assistant statistical officer, static officer. इसके बाद में आप ए एसओ या बीएसओ बोल सकते हैं, एसओ भी बोलते हैं सिंपल हम, और इसको बीएसओ भी बोलते हैं, ब्लॉक स्टैटिकल ऑफिसर या स्टैटिकल ऑफिसर, ठीक है ना, यही वाला B for block statistical officer. उसके बाद में और भी आपके प्रमोशन चले जाते हैं, यहाँ पर आप डिप्टी डायरेक्टर की पोस्ट तक जा सकते हो। कहां तक? डिप्टी डायरेक्टर की पोस्ट तक जा सकते हो दोस्तों। इतने सारे ऑप्शंस हैं, बहुत सारे ऑप्शंस हैं, लेकिन समय समय पर अभी डिपार्टमेंट छोटा है तो कम हो रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे डिपार्टमेंट में और ग्रोथ होती जाती है, सीटें बढ़ती जाती हैं, तो आपका प्रमोशन बढ़ता जाता है। दूसरा, अभी हाल ही में बजट में एक और घोषणा कर दिया कि इन केस मान लीजिए आपका प्रमोशन नहीं होता है, तो पहले क्या होता था, 9 साल में आपको एसीपी लगती थी, ठीक है, फिर आपका 9 के बाद 18 में, 9 के बाद 18 में, और इसमें क्या होता था, नेक्स्ट ग्रेड पे मिलती थी। 18 के बाद आपका जैसे 18 और 9 27, ठीक है, और उसके बाद 27 और 9 आपका जैसे 36, इस तरीके से। और इसमें भी क्या होता था, नेक्स्ट ग्रेड पे, नेक्स्ट ग्रेड पे ये चलता था पहले, ठीक है, अभी भी हालांकि यही चल रहा है, पूरी तरह से अभी लागू नहीं हुआ है। नेक्स्ट ग्रेड पे का मतलब हो गया जैसे आप 2800 ग्रेड पे पर लगते हो तो 2800 से 3600 पर जाओगे, 3600 से 4200 पर जाओगे, 4200 से आप जैसे 4800 पर जाओगे, इस तरीके से ग्रेड पे मिलती थी आपको एसीपी में। मान लो बिना प्रमोशन के भी आपकी ग्रेड पे में इंक्रीमेंट होता है तो वो इस तरीके से होता है। लेकिन हाल ही में सरकार ने इसमें भी क्या कर दिया है, प्रमोशनल ग्रेड पे लागू कर दिया। क्या कर दिया है, प्रमोशनल ग्रेड पे।
ध्यान देना क्या है, प्रमोशनल ग्रेड पे। और वो भी कैसे कर, कर रही है इसको, आठ, सोलह, चौबीस और ये आपका बत्तीस, इस तरीके से कि नौ साल की जगह आठ साल में आपको एसीपी लगेगी और वो एसीपी जो होगी वो नेक्स्ट ग्रेड पे पर हो की जगह आपकी प्रमोशनल ग्रेड पे पर होगी। उदाहरण के तौर पर जैसे मान लीजिए मैं बता देता हूं कि आपके डिपार्टमेंट में छत्तीस सौ ग्रेड पे ही नहीं है। उदाहरण के तौर पर मान लीजिए आपके डिपार्टमेंट में छत्तीस सौ ग्रेड पे नहीं है और अब आपके अट्ठाईस सौ पर तो ज्वाइनिंग थी, तो अगली जो ग्रेड पे मिलेगी वो आपको डायरेक्ट क्या मिलेगी, बयालीस सौ की मिलेगी। प्रमोशनल कि अगला छत्तीस सौ पर कोई पद नहीं है, उस केस में आपको डायरेक्ट बयालीस सौ ग्रेड पे मिलेगी। इसके अनुसार इसको बोलते हैं प्रमोशनल ग्रेड पे। और नेक्स्ट में चाहे छत्तीस सौ पर कोई पद है चाहे नहीं है तो भी आपको छत्तीस सौ मिलेगी। जैसे हमारे डिपार्टमेंट की यदि मैं बात करूं तो देखो आईए से एपी, एपी से प्रोग्रामर, प्रोग्रामर से आपकी एसीपी, इस तरीके से। अब इसकी ग्रेड पे अट्ठाईस सौ, इसकी ग्रेड पे छत्तीस सौ और इसकी ग्रेड पे अड़तालीस सौ और इसकी ग्रेड पे छियासठ सौ। कितनी है, छियासठ सौ। तो अब देखो यहां पर तो कोई दिक्कत नहीं है, ये तो मेरी अट्ठाईस सौ और ये छत्तीस सौ। यहां तो नेक्स्ट लगे तो भी वही बात है, प्रमोशनल लगे तो भी वही बात है, यानी अट्ठाईस सौ से छत्तीस सौ तो मुझे लगेगी। लेकिन अब मैं छत्तीस सौ से डायरेक्ट बिना प्रमोशन, यदि मैं प्रोग्रामर नहीं भी बनता हूं और सिर्फ मेरा एसीपी लगती है, यानी आठ के बाद सीधा सोलह साल, सोलह के बाद चौबीस साल, तो मुझे छत्तीस सौ से डायरेक्ट मिल रही है अड़तालीस सौ। और यदि मैं नेक्स्ट ग्रेड पे मैं जाता तो मुझे कितनी मिलती, बयालीस सौ। कितनी मिलेगी, बयालीस सौ। यदि ये नियम रहता है तो बयालीस सौ और ये रहता है तो अड़तालीस सौ। तो सरकार ने इसकी घोषणा कर दी है, इसको जल्द ही लागू करने वाली है। ये बजट में घोषणा हो चुकी है, तो ये लागू होती है तो और भी फायदे हो जाते हैं। हर डिपार्टमेंट में हर कर्मचारी को प्रमोशनल ग्रेड पे दिया जाए और वो भी आठ, सोलह, चौबीस, बत्तीस के अनुपात में, ऐसे चेंजेस करने को बोला गया है। तो ये मेरी तरफ से एक छोटी सी जानकारी, पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना है। साथ ही साथ मैं आपको एक और सूचना देने वाला हूं कि हमारे यहां पर एस विवेकानंद में नया बैच स्टार्ट हुआ है प्रातः सात बजे से, प्रातः सात बजे से, जो कि ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही मोडों में है। ये आठ जुलाई को स्टार्ट हो चुका है दोस्तों, अभी आप register कर सकते हैं। और हमारे यदि आप ऑनलाइन लेना चाहते हैं, लाइव फ्रॉम क्लासरूम भी आपको अवेलेबल रहेगा, तो आप एस विवेकानंद की मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। अन्य किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए आप दिए गए हेल्पलाइन नंबर seven zero seven three five seven zero five two nine पर संपर्क कर सकते हैं। कॉल करें, सभी प्रकार की जानकारी बैच से संबंधित जो भी आपकी क्वेरी होगी वो यहाँ पर क्लियर की जाएगी। ध्यान रहे, ऑफलाइन के लिए आप संस्था विजिट कर सकते हैं, ऑनलाइन के लिए आप मोबाइल ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। सारी मोस्ट सीनियर फैकल्टी आपके साथ जुड़ी हुई है, जिसमें बी एस राजावत इकोनॉमिक्स के दिग्गज कहे जाते हैं, साथ ही साथ आपके स्टैटिकल ऑफिसर जो एक सफल आदमी है। देखो मुझे लगता है कि सीखना उनसे चाहिए जो खुद सफल हुए हों, तो उनको रास्ते पते होते हैं कि सर उस पद तक आप कैसे पहुंचे। तो वो हैं आपके साथ श्याम सर जुड़े हुए हैं, आपके डिपार्टमेंट के हैं। साथ ही मैं आपके साथ विनोद सिंह, जीके के सर हैं हमारे प्रदीप जी, सोनी सर मैथ के लिए हैं, और भी हमारे साथ सारी मोस्ट एक्सपीरियंस फैकल्टी है जो आपको एक से एक बेहतरीन सब्जेक्ट के साथ, कंप्लीट कंटेंट के साथ, कंप्लीट टेस्टों के साथ, प्रैक्टिस सेट के साथ आपके साथ जुड़ी हुई है। तो जल्दी से दोस्तों मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर लें, कॉल कर लें, संस्था को विजिट कर लें। दोनों पार्ट है हमारे पास में, पार्ट बी का बैच नंबर चार है। आप S.Vivekanand App को डाउनलोड करें, जो भी आपके साथी हैं उनको सूचित कर दें। एक शानदार प्लेटफॉर्म पर कंप्लीट कंटेंट आपको प्रोवाइड करवाया जा रहा है। तो धन्यवाद दोस्तों। ध्यान रहे, मेरे द्वारा आपकी जॉब प्रोफाइल से रिलेटेड सूचना यदि आपको पसंद आई हो, हो सकता है थोड़ा बहुत आंकड़ों में आगे पीछे हो, ठीक है, लेकिन एक उदाहरण के तौर पर आपको पूरी तरह से ये चीजें समझ में आएंगी। आपका मन करेगा कि हाँ, एक ऐसी जॉब प्रोफाइल जो मैं ऑफिस में बैठ के, एक होता है फील्ड की, एक ऑफिस में बढ़िया बैठ के सिर्फ आंकड़ों के साथ एक्सेल पर खेलता रहूं, ऐसी नौकरी आपको चाहिए तो आप अभी से जुड़ जाएं। तीन महीने का आपके पास समय है। धन्यवाद, ऑल the best सभी के लिए।